नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक दर्दनाक सड़क हादसा जो है हुआ है। तो कहां पर यह हादसा हुआ है पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं कि आप हमीरपुर से कार में लुधियाना जा रहा था परिवार, अचानक हो गया ये दर्दनाक हादसा। तो ऊना से न्यूज़ है कि हमीरपुर के भोरंज से लुधियाना जा रहे एक परिवार की गाड़ी ऊना हमीरपुर मुख्य मार्ग पर बरनो गांव में पुल के पैरापिट व रेलिंग से टकरा गई। इस हादसे में महिला की मौत हो गई, एक महिला की मौत हो गई, जबकि उसका पति, बेटा, बहू व दो पोत्रियां घायल हुई हैं। गंभीर रूप से घायल बहू बेटे को जो है क्षेत्रीय अस्पताल ऊना से पीजीआई रेफर कर दिया गया। वहीं अन्य घायलों को क्षेत्रीय अस्पताल में इलाज किया जा रहा है। पुलिस ने इस संबंध में गाड़ी चला चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर जो है कार्रवाई शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार धीरज कुमार बत्तीस वर्षीय पुत्र चेतराम निवासी अगलोट डाघर चंद्रोई तहसील भोरंज जिला हमीरपुर अपनी पत्नी प्रियंका छब्बीस वर्षीय, बेटियों नितिका तीन वर्षीय व अंकिता दो वर्षीय, पिता चेतराम पैंसठ वर्षीय व मां कमला देवी साठ वर्षीय के साथ गाड़ी में लुधियाना जा रहा था। रात लगभग ग्यारह बजे बरनो के पास पहुंचने पर धीरज कुमार को नींद की झपकी आ गई और गाड़ी अनियंत्रित होकर पुल के पैरापिट व रेलिंग से टकरा गई। इस हादसे में कार में सवार सभी लोग घायल हो गए। एम्बुलेंस के माध्यम से पूरे परिवार को अस्पताल पहुंचाया गया, जहां कमला देवी को जो है मृत घोषित कर दिया गया। धीरज कुमार लुधियाना में प्राइवेट नौकरी करता है और परिवार सहित वहीं रहता है। वह अपने बॉस की गाड़ी लेकर परिवार सहित घर आया था और सोमवार देर शाम वापस लुधियाना लौट रहा था कि बरनों में हुए हादसे में उसकी मां की मौत हो गई, जबकि वह और उसकी पत्नी पीजीआई में उपचाराधीन है। एसपी अर्जित सेन ठाकुर ने बताया कि पुलिस ने इस संबंध में धीरज कुमार के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज जो है कर कार्रवाई शुरू कर दी है और दुर्घटना के कारणों की जांच की जा रही है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट ऊना के करीब जो है ये हादसा हुआ है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।